नमस्कार, नॉलेज पॉइंट में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको 15 ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, BiharPolice, SSC, railway जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। ये सवाल इतिहास, राजनीति विज्ञान, करंट अफेयर्स, भूगोल और विज्ञान से जुड़े होंगे। तो आइए देखते हैं आप कितने सवालों के सही सही जवाब दे पाते हैं। सवाल नंबर एक, 1830 के दशक में पटना किस विद्रोह का केंद्र था? ए गोदरवाड़ी विद्रोह, बी सन्यासी विद्रोह, सी संथाल विद्रोह, डी वहाबी विद्रोह। इसका सही जवाब है डी वहाबी विद्रोह। सवाल नंबर दो, बिहार के किस जिले में कुछ क्षेत्र की मिट्टी चमकती हुई प्रतीत होती है? A Patna, B Vaishali, C Bhojpur, D Nawada. इसका सही जवाब है डी नवादा। सवाल नंबर तीन, बोधगया में स्थित प्रसिद्ध महाबोधि मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? A Ajatashatru, B Ashoka, C Devapala, D Dharmapala. इसका सही जवाब है बी अशोक। सवाल नंबर चार, मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली किसने स्थानांतरित किया था? ए जहांगीर ने, बी औरंगजेब ने, सी हुमायूं ने, डी शाहजहां ने। इसका सही जवाब है डी शाहजहां ने। सवाल नंबर पांच, जालियांवाला बाग में गोली चलाने की आज्ञा देने वाले इनमें से कौन थे? A Lord Sampson, B Rowlatt, C Michael O'Dwyer, D Curzon Wyllie. इसका सही जवाब है सी माइकल ओ डायर। सवाल नंबर छह, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? A Sardar Vallabh Bhai Patel, B C Rajagopalachari, C Subhash Chandra Bose, D Pandit Jawaharlal Nehru. इसका सही जवाब है सी सुभाष चंद्र बोस। सवाल नंबर सात, सबसे पहली बार राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लागू किया गया था? A Paschim Bengal, B Kerala, C Mysore, D Punjab. इसका सही जवाब है डी पंजाब। सवाल नंबर आठ, दलविहीन लोकतंत्र के पक्ष में कौन थे? A Jayaprakash Narayan, B Bhupendra Nath Datta, C M N Roy, D Jawaharlal Nehru. इसका सही जवाब है ए जयप्रकाश नारायण। सवाल नंबर नौ, किस राजनीतिक दल की स्थापना स्वतंत्रता से पहले हुई थी? ए जनसंघ, बी स्वतंत्र पार्टी, सी भारतीय साम्यवादी दल, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है सी भारतीय साम्यवादी दल। सवाल नंबर दस, हाइड्रोजन परमाणु के न्यूक्लियस में प्रोटॉन की संख्या कितनी होती है? ए शून्य, बी एक, सी तीन, डी पांच। इसका सही जवाब है बी एक। सवाल नंबर ग्यारह, इनमें से कौन सा प्राणी स्तनधारी नहीं है? ए मछली, बी चमगादड़, सी व्हेल, डी बंदर।
इसका सही जवाब है ए मछली। सवाल नंबर बारह, हाल ही में विश्व रेडियो दिवस किस दिन मनाया गया? ए दस फरवरी, बी ग्यारह फरवरी, सी बारह फरवरी, डी तेरह फरवरी। इसका सही जवाब है डी तेरह फरवरी। सवाल नंबर तेरह, हाल ही में संसद में सरकार द्वारा दिए गए आंकड़े के अनुसार भारत में प्रति मिलियन लोगों पर लगभग कितने न्यायाधीश हैं? ए पच्चीस, बी इक्कीस, सी चौहत्तर, डी तिरसठ। इसका सही जवाब है बी इक्कीस। सवाल नंबर चौदह, हरित बाली रोग किस फसल से संबंधित है? ए सरसों से, बी धान से, सी बाजरा से, डी मूंगफली से। इसका सही जवाब है सी बाजरा से। सवाल नंबर पंद्रह, किसको सात पर्वतों का नगर कहा जाता है? ए लंदन को, बी रोम को, सी वॉशिंगटन को, डी सैन फ्रांसिस्को को। इसका सही जवाब है बी रोम को। पिछले सेट में हमारे जिन दर्शकों ने सबसे ज्यादा सही सवालों के जवाब दिए उनके नाम हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे इस सेट में आप कितने सवालों के सही जवाब दे सके हैं हमें कमेंट में लिख कर जरूर बताएं। सबसे ज्यादा सही जवाब देने वालों का नाम हम अगले वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे। साथ ही आपको हमारी यह सीरीज फायदेमंद लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें ताकि ये अन्य अभ्यर्थियों के भी काम आ सके। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।